नाक की हड़ी बढ़ गई है पुराना नजला है या माईगरेन की समस्चा है जुखाम है लंबे समय से या बार-बार चींके आती हैं इसका बहुती साधार तरीके से सफल इलाज हो सकता है आयरवेद में ये कहना है मेरे साथ उपस्तित डॉक्टर ओम देव जी का ये बीमस ड और शदी से ये ठीक होते हैं इसी बारे में आपको डीटिल में जानकारी देंगे ये कोई कमर्शिल वीडियो नहीं है कोशिश शिर्फ इतनी है जैसा आप जानते हैं कि हमारे भारतिये पदती में यदि बीमारियों का सफल इलाज हो सकता है बिना साइड इफेक्ट और बि बिलती रहे नजला हो जुखाम हो साइनस की समश्या हो आभी बती किस तरह की बिमारिया है क्या है किसी को धूल मिटी से अलर्जी जैसा की बच्चों में आप देखते हैं धूल मिटी से अलर्जी हो जाती है स्नीजिंग उनको सुरू हो जाती है छीक्यानी सुरू हो जाती ह अन्य था किसी को नाक में हड़ी, डॉक्टर जैसे बता देते हैं, एडेनोइड में, एडेनोइड जो ग्लेंड है, उसमें स्वेलिंग हो जाती है, नेजल पॉलिफ हो जाते हैं, अन्य था कोई और इस से जुड़ी हुई, और दरोगों से जुड़ी हुई, आपकी नाक से, स 40 वर्ष पुराना माईग्रेन का दर्द ही क्यों ना हो, हम उसको विदिन 7 डेज ठीक करके वापस रोगी को घर भेज देते हैं, और उसको किसी सर्जरी की आशकता नहीं है, यदि उसके नाक की हड़ी बढ़ गई है, अन्य था किसी तरह का साइनस है, किसी तरह की भी डेनस है, जैसे कि सेप्टम आपका डेवेटिड हो जाता है, तो उस समस्या में भी हम केवल और केवल नश्य करम के द्वारा, जो कि पंच करम का एक हिस्सा है, हम रोगी को स्वस्त करके विदिन 7 डेज ठीक करके घर भेज देते हैं, जैसे किसी को लंबे समय से नजला है, जो खा जाएं, तो कहीं ना कहीं उस वेक्ति को उसकी जट्रागनी मंद है, और कफ की उसको समस्या है, उसको कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में कफ का इन्फेक्शन जरूर है, और उस इन्फेक्शन के कार्ण वह बार बार इस तरह से जुकाम से, नजले से, बार बार छीके आन इस तरह से वह गर्शित हो जाता है, वैसा माहूल मिलते ही, जलवाईव परिवर्तन होते ही, अथवा मोसम के बदलते ही उसको इस तरह की समस्याएं आने लगती हैं, कुछ समस्याएं सभाविक रूप से आती हैं, जैसे के मोसम बदलता है, बसंतरीतु में कपिंग अलता है, लेकिन हर मोसम में थोड़ा सा गर्मी, सर्दी, थोड़ा सा भी परिवर्तन होते ही, जिसको छीके आएं, जुकाम हो, जल्दी जल्दी धूल मिटी से अलर्जी हो, उसको कहीं न कहीं उसको कफ का इंफेक्शन जरूर है, तो उसके लिए हम साथ दिन के लिए हम अपने पास हैं, अपनी ऑजर्वेशन में हम उसका नश्चम करम करते हैं, और उसके लिए जो ओसद है, वह हमारी स्वान भूत, एक योग है, उसका हम सहरा लेते हैं, और उसके बाद में हम यदि अवशकता समझते हैं, तो फिर हम उसको कुछ पंदरा दिन की ओसद दे करके, उसको घर भेज देते हैं, और उसको पूर्ण तया लाब मिलता है, यदि एक परतिशत, अथवा दो परतिशत में कहूंगा, के लाब नहीं हुआ है, तो कहीं ना कहीं, यदि रोगी बदप्रेजी करता है, किसी ना किसी रूप में, ट्रीटमेंट के दोरान, जो पत्थे हैं, आप उ जुखाम ठीक होने की संभावना हो जाती है, पूरी शत्त परतिशत, यदि पुराने से पुराना नजला है, पुराने से पुराना माईग्रेन है, कोई किसी भी तरह का सरदर्द है, आखों में भारीपन है, सर में भारीपन है, नाक की हड़ी बढ़ गई है, आपका में इसका इलाज करवाते हैं, लेकिन सफल नहीं हो पाते हैं, या ठीक नहीं हो पाते हैं, उसका क्या कारण है? मिला है, उसका कारण है, चिकित्सक का सही उसद का चैन ना करना, और रोगी का परहेज ना करना, रोगी का सयमी ना होना, उसका भोजन पर नियंतरन ना होना, अर्था चिकित्सक के दोरान उनका सेवन कर लेना, उसके कारण से सफलता नहीं मिल पाती हैं, पुराना नजला ह साइनस हो या माईग्रेन हो इसका आयरवेद में एक पदती है उसके द्वारा बहुत सफल इलाज हो सकता है यह कहना है बीएमस डॉक्टर ओम देवजी का यदि आयरवेद में नैचुरल तरीके से माईग्रेन या फिर पुराना नजला ठीक हो सकता है वो भी बिना किसी इफेक्ट के बिना ज्यादा दवाईयों के भीमारिया ठीक हो सकती है तो उसके बारे में आपको पता चलना चाहिए और अधिक जानकारी के लिए नंबर दिया हुआ है आप बात कर सकते हैं जुड़े टेक्निकल फार्मिंग से नमस्कार जैहिंद जैहिंद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से यादा लाइक और शेयर जरूर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले